कर्नाटक विधानसभा चुनाव में BJP को करारी हार मिली। इस नतीजों के बाद गृह मंत्री और BJP के नेता अमित शाह ने ट्वीट कर कहा कि BJP को इतने वर्षों तक सेवा का अवसर देने के लिए मैं कर्नाटक के लोगों का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में BJP कर्नाटक के लोगों के कल्याण और विकास के लिए प्रयास करना जारी रखेगी। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि हम ये ट्वीट आज आपको क्यों बता रहे हैं। दरअसल कर्नाटक हार के बाद अमित शाह का कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। उनका ये ट्वीट तेज़ी से वायरल है, जहां उन्होंने हार को स्वीकार किया। इसके साथ ही कर्नाटक की जनता के लिए प्रयास करना और विकास के कार्यों में लिप्त रहने की बात कही है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कर्नाटक में कांग्रेस की जीत पर उनको बधाई दी थी और पार्टी के लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए शुभकामनाएं। पीएम मोदी ने कहा था कि BJP का समर्थन करने वालों को धन्यवाद और पार्टी आने वाले समय में और भी अधिक जोश के साथ राज्य की सेवा करेगी। बता दें कि इसी के साथ कांग्रेस की सत्ता में आने का रास्ता साफ हो गया, क्योंकि सत्ता में बहुमत का जो आंकड़ा था वो कांग्रेस ने आसानी से हासिल कर लिया था और अब रेस बची है सीएम की।